नमस्कार दोस्तों, Technical footage में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ कन्हैया। आज के वीडियो में मैं आपको जो बताने वाला हूं वो आपके लिए बेहद ही यूजफुल ट्रिक है और अगर आप मल्टीमीडिया फ़ोन चलाते हैं तो फिर ये सेटिंग आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये ट्रिक ही आपको आपके और आपको मोबाइल को सिक्योर रख सकता है। अगर आपने अपने मोबाइल में ऐसा सेटिंग नहीं किया तो आपका डाटा लीक हो सकता है, आपका अकाउंट खाली हो सकता है, आपका अकाउंट हैक हो सकता है। दोस्तों आपको यकीन नहीं हो रहा है, लेकिन मैं आज आपको ऐसा ही कुछ बताने वाला हूँ। आप अपने मोबाइल में थर्ड पार्टी कोई ऐप तो इंस्टॉल करते ही होगे, लेकिन क्या आपको पता है कि आप उसमें जो भी परमिशन मांगता है आप आंख मूंद करके अलाउ अलाउ करते जाते हो, लेकिन कभी आपने सोचा ही नहीं कि उसे उस जो भी मैंने परमिशन का अलाउ कर रहा हूँ क्या उस ऐप्स को परमिशन देने की ज़रूरत है या नहीं, या फिर कितना ज़रूरत है, या फिर नहीं भी देंगे तो क्या काम चल सकता है या नहीं। तो चलिए हम आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में चल के दिखाते हैं। तो इसके लिए हम अपने मोबाइल के सेटिंग को ऑन कर लेते हैं और ऑन करने के बाद यहाँ से हम अपने मोबाइल के ऐप्स में चले जाते हैं। आपके मोबाइल में भी ये MI का फ़ोन है और यहाँ पे देखिए इंस्टॉल्ड ऐप्स का ऑप्शन आ रहा है। इस तरह से आपके मोबाइल में मैनेज ऐप्स का ऑप्शन आएगा या ऐप्स का ऑप्शन आएगा या फिर ऐप्स टाइप का ऐसा कुछ होगा, तो आप वहाँ पे जाकर क्लिक कर लेंगे। फ़िलहाल हम इंस्टॉल ऐप्स लिखा हुआ है तो हम इसे यहाँ से क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ से हम कोई भी एक ऐप को ओपन कर लेते हैं। फ़िलहाल व्हाट्सअप जो है हर आदमी के मोबाइल में व्हाट्सअप इंस्टॉल्ड रहता ही है, इसीलिए चलिए फ़िलहाल मैं सबसे पहले अपने व्हाट्सअप को ओपन कर लेता हूँ। और व्हाट्सअप को ओपन करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है App permission का, तो हम इस App permission को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद देखिए दोस्तों, जो मैंने व्हाट्सअप को जब इंस्टॉल किया था तो आंख मूंद करके जो भी परमिशन मांगा मैं अलाउ अलाउ करते गया। यहाँ पे कैमरा भी अलाउ है, कॉन्टैक्ट भी, लोकेशन, हर चीज़ अलाउ है। लेकिन मैंने ये सोचा नहीं कभी कि यहाँ पे व्हाट्सएप को अगर मैं कैमरे का अलाउ ना करूँ तो मुझे क्या दिक्कत है, क्या मेरा व्हाट्सएप नहीं चलेगा? हाँ, कैमरे का परमिशन देना ज़रूरी है क्योंकि हमें वीडियो कॉल करना है। अगर मैं कैमरे का अलाउ ना करूँ तो मेरा वीडियो कॉल नहीं होगा। कॉन्टैक्ट पे अलाउ ना करूँ तो मेरे नंबर सेव में पता नहीं चलेगा। लेकिन लोकेशन का अलाउ करना क्या ज़रूरी है? अगर मैं लोकेशन यहाँ से ऑफ कर दूँ तो इससे मेरा क्या व्हाट्सएप पे कोई फ़र्क पड़ेगा? कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा दोस्तों। लेकिन उससे भी खास बात यह है कि हमने यहाँ पे SMS को अलाउ कर दिया है हमारे मोबाइल में। आप तो अपने मोबाइल में नेट बैंकिंग से रिलेटेड कोई भी गूगल पे, फ़ोन पे या योनो SBI कुछ भी चलाते होंगे, उसमें कोई भी OTP आता है और ये हमारे OTP को रीड कर रहा है व्हाट्सएप।
क्योंकि आप इसे permission दे रखें और यहाँ से आपका डेटा लीक हो सकता है। आपके मोबाइल में जो भी SMS आ रहा है ये सारे के सारे SMS को वो पढ़ रहा है और यहाँ पे SMS का जो हमने अलाउ किया हुआ है इसे अलाउ देना कोई भी ज़रूरी नहीं है। आपको लग रहा होगा कि ये छोटी सी ट्रिक है, लेकिन ये ट्रिक छोटी नहीं है। ये आपके मोबाइल को एक छोटी सी ट्रिक बहुत खतरे में डाल सकती है, आपको नुकसान में डाल सकता है, आपको परेशानी में डाल सकता है। आप जब कोई भी ऐप्स को इंस्टॉल करते हैं तो उसे आंख मूंद कर permission ना दें, मैं यही बताना चाह रहा हूँ। और आंख मूंद के permission देने से आपको कभी भी नुकसान हो सकता है, परेशानी उठाना पड़ सकता है। इस तरह से चलिए मैं अदर ऐप्स को भी आपको दिखाता हूँ खोल के, मैंने जो permission दे रखा है वो permission देना कितना ज़रूरी है। चलिए मैंने यहाँ पे एक शेयर मी का ऐप्स है और मैंने इसे ओपन करता हूँ और यहाँ पे App permission को क्लिक करता हूँ तो देखिए मैंने शेयर मी को भी कैमरे का permission दे रखा हूँ और मेरा मोबाइल का जो कैमरा है ये पूरा कैमरे में जो भी हो रहा है ये पूरा रीड कर रहा है। इस तरह से अगर मैंने यहाँ पे कैमरे का permission को ऑफ भी कर दूंगा तो इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला और मेरा काम चलता ही रहेगा। इसके लिए सिर्फ और यहाँ पे जो शेयर मी लोकेशन मांग रहा है, हमें लोकेशन भी अभी अलाउ करने का कोई ज़रूरत नहीं है। जब हम ऑफ करें यूज करेंगे शेयर मी का उस समय हम अलाउ कर देंगे और फिर बाकी समय के लिए ऑफ कर देंगे, तो इससे हमारा सिक्योरिटी बनी रहेगी। इस तरह से दोस्तों आप कोई भी अपने मोबाइल में ऐप को थर्ड पार्टी ऐप्स को जो इंस्टॉल करते हो तो जब उसे permission देते हो तो उसे आंख मूंद कर permission ना दें, इससे आपका डेटा लीक हो सकता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि आप अपने मोबाइल को सिक्योर रख सकते हो। जो काम करते हो वो सारे काम करते हुए आप अपने मोबाइल को सिक्योर रख सकते हो। बस थोड़ा सा सावधानी बरतें, जो भी ऐप्स को इंस्टॉल करते हैं उसे आंख मूंद कर permission ना दें। चलिए मैंने यहाँ पे जैसे कोई भी अदर ऐप्स को मैंने यहाँ से और भी खोल के आपको दिखा देता हूँ। इस तरह से जैसे ये ड्यू है और मैंने इसे यहाँ से ओपन करता हूँ तो इसको मैं देखता हूँ कि क्या क्या permission दे रखा हूँ। देखिए यहाँ पे ये सारे permission ऑफ है। इस तरह से जो भी आप नहीं चलाते हैं, जो ऐप्स को यूज नहीं करते हैं, इस तरह से आप सारे permission को ऑफ करके रखेंगे। और मैंने यहाँ पे जितने भी है जब मैंने इसका इस्तेमाल नहीं करता हूँ तो इसीलिए इसके सारे permission को ऑफ कर दिया हूँ। इस तरह से आप भी जो ऐप का यूज नहीं है उसके permission को भी यहाँ से रिमूव कर लें तो आपके मोबाइल का सिक्योरिटी बनी रहेगी। तो दोस्तों ये छोटी सी वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और उन्हें भी बताएं कि जो भी ऐप को इंस्टॉल करते हैं उसे आंख मूंद कर permission ना दें, इससे उनका डेटा लीक हो सकता है। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही यूजफुल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे ट्रिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।